बना हुआ है यहां से देखिए क्या मंजर और नजारा दिख रहा है आपको बहुत खूबसूरत तो यहां पर भी एक काफी बढ़िया से बनाया गया है तो रात के टाइम यह लाइट वगरे जलेगी तो बहुत खूबसूरत दिखेगा कंपनी गार्डन उद्ध्या तो हेलो कि आपने थमनल में देखी लिए होगा कि क्या चीज मैं दिखाने आ लाओं सो हम चलते हैं धीरे धीरे यह कंपनी गार्डन का एरिया जो कि गुपतार घाड भी कहलाता है इसके जश्ट मेरे राइट साइड में नदी है सो सर्यू नदी है उसके वज़ा से गुपतार घाड दिन और छुटियों के दिन यहां के इंजॉय करते हैं और इधर साइड भी पूरा गार्डन करिया और उसके बैक साइड में यहां पर सर्यू रिवर फ्रंट है बना हुआ है जो कि गुपतार घाड भी कहलाता है इसके आगे हम चलेंगे तो यहां पर देख रहे हैं कितनी भीर लगे हुए और यह गार्डन काफी अच्छा इसलिए माना जाता है क्योंकि नदी के किनारे ही बैंक करीवर जिसे कहते हैं तो वहां पर सिचुएटेड है और यहां पर देखिए कितने हरे बड़े पौधे और फूल पती वगएरा देखने को मिलेगी तो यहां पर लो यहां पर पहले पूरा पूरा जंगल हुआ करता था और अब इसकी पूरी की पूरी तस्वीरी बदल गई है यह देख रहे हैं यह चौरहा बना हुआ है इससे पहले मैंने अपडेट भी दी थी सो यहां पर इस चौरहाई के बीच में कुछ लगा नहीं था अब देख रहे बजब का बना हुआ है और देख रहे हैं लाइन से कारे वगारा खड़ी है इधर भी कुछ कैंटीन वगारा बनने के लिए लगा हुआ है और इसका कलर कंबिनेशन काफी अच्छा दिया गया हुआ है और सड़क वगारा भी कितनी क्लीन बना देगी यह पूरा है इसका काम हमें लगता है इधिंग पूरा पूरा कंप्लीट हो चुका है यह साइड साइड में यहां पे फ्लॉरिंग के लिए बीच में स्पेस छोड़ा गया है और लैंप यह आला आप देखेंगे यह लैंप बड़े शेहरों में ज्यादेतर हुआ करता था तो यह लैंप इसकी साइड बगारे चलती है बहुत खूबसूरत लगता है और मैं इस तस्वीर को शेयर करूंगा कि किस तरह दिखता है तो हम लाश्टेंट तक चलते हैं और दिखाएंगे आपको कि किस तरह यह स्ट्रक्चर बना हुआ है यहां से दिखेंगे क्या मनजर और नजारा दिख र पूरा और उधर साइड पूरा आम की बगया ही बगया है क्योंकि जंगल एरिया पूरा हुआ करता था कायंट का एरिया है और यहां पर देख रहे हैं आमकी बौरें भी निकली हुई है इस जगहां सूर सामने देखें मैं बता रहा था सेल्फी पॉइंट हो गया अच्छा सो यहां पर देखिए बच्चे सेल्फी भी खिचवा रहे हैं और यह पूरा एरिया आमकी बौर निकली हुई है कापी अच्छा लग रहा है यहां पर देखने से और इस चवराहे की इंड और इस टेक्चर की इंड यही पर होती है सो हम बैक चलते हैं और भी सीन आपको लि है तो यहां पर भी काफी बढ़या सा बगीचा हे और यह सब बेंट वग multipics लूख गयरा हुआ हैं तो काफी बढ़या लग रहा है और यह विजा जो है हमें लग रहा है इस यहां पर कुछ लोगों ने उखाल दिया था जो आयॉध्या लिखा हुए इस टीकर chuck कर रहता है तो उसी को फिर से रेनोवेशन कर रहे है फिर बना रहे है और आपको कैसा लग रहा है यह स्ट्र encouraged में बताईएगा और देख रहे हैं यह चोरह है यहां से । गतना ज़त अच्छा लुका रहा है यह इस इस्ट्रेक्डर में और서 लेमप ज़ लगा गया हुण मुझे लगता है उदर पूरा बागानी है पूरा आम का पेड़ वगएरा हर्याली और यह चौरहा लैंप वगएरा रात के टाइम तो काफ़ी बेहतरीन दिखेगा और हम इदर से चलते हैं दिखा रहे हैं आपको यह जो पूरा है यह पूरा एरिया पार्किंग एरिया यहां पर दिया गया हुआ है काफ़ी बड़े एरिया में की कार वगएरा टू विलर फोर विलर जो भी आएंगे सो पार्किंग एरिया यहां पर दिया गया हुआ है और इ इसमें पेड़ वगएरा में भी लाइट वगएरा भी लगाई गई है और बीच भीच में जूला वगएरा भी लगाए गया है बच्चों के पिकनिक के तौर पर सो काफी बेहतरीन दिख रहा है और अधिया डपलेमेंट अथार्डी के तरफ से इसकी पिक शेयर की थी तो को दिखाते हैं और इस चोड़ाय से हम अगर राइट की तरफ मुड़ते हैं तो हम निकलेंगे गुपतार घाट नदी के साइड में सो यह रोड भी जल्दी बनाएगी गई हुग है तो हम चलके इसको भी आपको दिखाने कोशिच करते हैं कैसा दिखता है यह गुपतार घ हाट का एरिया यहां पर सीधा हाँ को यह नदी के तरफ निकाल देगा ठोड़ा मोड़ा गाओ की तरह लगता यहां पर तो यह कुकिया रार अठीकर घाता हुरिफि कंहां है यहां पर आप देखेंगे हैं इस यह हैं कि यह पुरा नदी जिवल् Alice की शर्यों नदी अप्र काफी पानी हो गया है तो काफी प्यारा लग रहा है यहां पर यह इसा यह गुपतार घाट है काफी खुबसूरा दिखता है और जश्ट इसके बगल में यह इस्ट्रिक्चर बनाया गया हुआ है इधर से रास्ता क्लोज है हम चल के और सीन दिखाते हैं आपको बहुत ही बढ है है यहां पर आप सामने देखेंगे यह पेंटिंग की कहते हैं सो यहां से इसकी शुरुआत है और यहां पर हुआ होता है यह कैंटीन त्यक्ताया रां यहां पर आप देखेंगे यहां पर ऑद लूद्धार का इरिया है यहां पर आप नदी किनारे पकोड़िया वगएरा खा सकते हैं क्योंकि काफी अच्छे लगती है यह पूरा एरिया जो है सामने आप देखेंगे यह सब काइंटीन एरिया बनाया गया हुआ है नगर निगम की तरफ से यहां पर देखिए यह भी रोड फो लेन बना दी गई है इधर गुपतार घाट की तरफ आने आली इससे पहले है टू लेन थी तो यह सब किनारे थे अब बीच में आ गया है और दोनों तरफ कारे वगरा खड़िया बहुत सारी बहुत सारे लोग आ हुए हैं आज के दिन तो इस वीडियो को हम यही परेंट करते हैं और यह वीडियो और अबडेट अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दिएगा शेयर कर येगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई ब प्रफर के लिए सिर्णा प्रफरे